Hey guys, welcome back to Mama Bacha. आज मैं अपनी छः महीने की बेटी का Full Day Routine share करने वाली हूँ। मेरी दो बेटी हैं, एक पाँच साल की बेटी है और दूसरी बेटी है जो छः महीने की है। तो सिद्धि नाम है इसका। सिद्धि की मॉर्निंग सुबह सुबह हो जाती है सात बजे, साढ़े छः बजे। इनफैक्ट मैं भी उस टाइम पे सोती रहती हूँ और उसके बाद इसको मैं फ़ीड करा देती हूँ अपना, तो फिर उसके बाद वो खेलती रहती है। फिर करीब साढ़े आठ बजे हम उसको इस टाइम पे बॉटल दे रहे हैं और इसके बाद ये खेलती रहती है। और ये हर रोज़ का टाइम फिक्स है, वो मुझसे पहले ही जाग जाती है, थोड़ा देर तक ये बेड में खेलती है और फिर उसके बाद ही वो फीड वगैरह लेती है। और बस इसके बाद मैं इसको दूसरे रूम पे लेकर आ जाती हूँ जहाँ पर उसकी बड़ी सिस्टर भी है और दादी है, सबके साथ वो खेलती है इस टाइम पे। सुबह से उसको मतलब गोदी का नहीं रहता है कि मैं किसी की गोदी में आऊँ या कोई मुझे लेकर के बैठे। सुबह का ऐसा टाइम होता है कि वो बढ़िया अच्छे से स्पेंड करती है, अच्छे से खेलती वेलती है। और उसके बाद हम उसको क्रिब में लिटा देते हैं और सबसे पहले हम उसकी आई को क्लीन करते हैं। और ये डेली का ही है नियम, क्योंकि कई बार वो सो कर के उठती है तो कीचड़ भी रहता है उसकी आँखों में, तो बस कॉटन से हमने गुनगुने पानी से इसको क्लीन कर देते हैं। और बस उसके बाद ये बढ़िया थोड़ा देर तक ही क्रिब में ही रहती है, जब तक कि हम लोग को जो दूसरे काम करने होते हैं, लाइक जैसे कि बेडशीट वगैरह उठानी है, एक सा करना है बेडरूम, तो वो सब करते रहते हैं। हालांकि आज तो मैं वीडियो शूट कर रही हूँ, तो मैंने सोचा आपके लिए शूट किया जाए, क्योंकि बहुत दिन से ये रिक्वेस्ट आ रही थी। तो सिक्स मंथ में बच्चा कई सारे वॉवल्स कॉन्सोनेंट्स है जो वो बोलने लग जाता है, जैसे अभी सिद्धि पा, बा और माँ, ऐसे ता, ये सारी चीज़ें बोलती है, सिंगल सिंगल ही ऐसे बोलती रहती है। और कलर्स जैसे उसे कॉट पे आप देख रहे हो ऊपर जो लगा हुआ है रैटल, उसको देखती है, क्योंकि वो अब बच्चों को कलर्स और अच्छे से विजिबल होते हैं और उनको देख करके बड़ा वो खुश होती है। This is Ellie, this is duck, duck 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 duck. बस इसके बाद डेली का ये रूटीन में हमारे शामिल है कि वो दादी के साथ सुबह का टाइम ज़रूर से स्पेंड करेगी। दादी उसको लेकर के घुमाएंगी, कभी बाहर बैठेंगी, कभी अंदर लेकर आएंगी या उसको गाने सुनाएंगी, मतलब ये टाइम फिक्स है उसका। और उसके बाद दादी ही उसको फीड कराती हैं बॉटल से। हम लोग सिद्धि को अभी दिन में मतलब तीन या चार बार बस बॉटल देते हैं, उससे ज़्यादा नहीं देते हैं, बाकी टाइम पे अपना फीड कराती हूँ। तो दादी उसको बॉटल देती हैं, फिर उसको झूले पे ही ऐसे क्रिब पे लटा करके ही सुला देती हैं। अभी इस टाइम पे ये जो नैप होती है उसकी थर्टी मिनट से फोर्टी मिनट्स तक की होती है, उससे ज़्यादा की नहीं होती है। फिर बस उसको उठा करके हम मालिश कर देते हैं, तो मालिश भी उसकी दादी ही करती हैं। और मालिश बड़े अच्छे से टाइम इस टाइम को मतलब वो एंजॉय करती है। और शुरू के वन मंथ बस थोड़ा सा प्रॉब्लम हुई थी, वो मालिश को इतना अच्छा एंजॉय नहीं कर रही थी, बट उसके बाद बहुत अच्छे से वो एंजॉय करती है इस टाइम को।
और मालिश का ऐसा है कि आप हर रोज़ करोगे तो बच्चा फिर कंफर्टेबल हो जाता है अपने आप ही। तो बैक की मसाज, पेट की मसाज बढ़िया से कराती है वो। इसके बाद हम सिद्धि की लोई करते हैं। लोई से जितना भी गंदगी जमा होती है कान के, गले के पास, सब फोल्ड्स पे सब निकल जाती है। जब कभी हम उसकी लोई नहीं करते हैं तो फिर हम उसको वॉश क्लोथ को गीला करके और सारे फोल्ड्स की सब जगह की उसकी क्लीनिंग कर देते हैं नहलाने के पहले। और बस इसके बाद मैं उसको नहलाती हूँ। तो मालिश और लोई वाला काम सिद्धि की दादी करती हैं और बाकी नहलाने वाला काम मैं करती हूँ। तो नहलाने के लिए और ये लोई के बाद हम करीब दस पंद्रह मिनट का ब्रेक, मतलब दस पंद्रह मिनट का हम गैप मेंटेन करते हैं। फिर तब तक कि मैं इसकी बॉटल्स को क्लीन व्लीन कर लेती हूँ। मेरे किचन का काम ऑलमोस्ट कंप्लीट होने को ही होता है और यहाँ पर मैं बॉटल्स को स्टरलाइज़ कर दे रही हूँ। और जो सिद्धि का बाथिंग टाइम है, ये हम कोशिश करते हैं उसको साढ़े ग्यारह, ग्यारह, साढ़े ग्यारह बजे के बीच में उसको नहला दें हम। तो ऐसे ही होता है और हर रोज़। तो बस उसको अब जल्दी से नहला देते हैं। नहलाने में हार्डली मुझे उसको नहलाने में पाँच मिनट ही लगते हैं। और सिद्धि को नहाना भी बहुत अच्छा लगता है और इतनी ज़्यादा गर्मी पड़ रही है कि हर रोज़ बच्चे को नहला तो सही लगता है, वरना उनका ना हेड के पास काफ़ी गर्म गर्म सा आपको खुद ही फील होगा। तो डेली नहलाने से बच्चा फ्रेश भी फील करता है और बढ़िया ताजगी सी लगती है, उसको अच्छा लगता है। बस नहलाने के बाद हमारे यहाँ पे थोड़ा सा पानी उतारा जाता है नहलाते के बाद। तो हम बस पाँच बार ऐसे मग्घे का मग में पानी लेकर के पाँच बार उतार देते हैं। इसके बाद हम फ़ैन ऑफ़ करके ही उसको पोंछते हैं क्योंकि उसको ठंड लगती है। कई बार हमने ऑब्ज़र्व किया है जैसे फ़ैन ऑन रहता है तो वो बहुत उसको ठंड लगता है, ऐसा वो फील होता है। तो बस उसको बढ़िया पोंछने के बाद, अच्छा सा बॉडी लोशन लगाने के बाद, फेस में क्रीम लगाने के बाद अच्छे अच्छे कपड़े पहना देते हैं और बस उसके बाद वो तैयार हो जाती है। सिंस वो अभी एक घंटे पहले ही सो कर के उठी है तो वो अभी तो नहीं सोती है, इसके बाद वो थोड़ा सा खेलेगी। तो खेलने के लिए हम क्या करते हैं, नीचे ही मैट में ही हम उसको रखते हैं क्योंकि अब छः महीने का बच्चा ना बेड बेड में रखना भी नहीं चाहिए हमको। बेड थोड़ा सा you know उसमें अच्छे से वो खेल नहीं पाता है और जो ज़मीन होती है वो थोड़ा सा कड़क होती है और जितना ज़्यादा टाइम स्पेंड करेगा बच्चा ज़मीन में उतना ज़्यादा वो स्ट्रॉन्ग होगा और उतने अच्छे से वो मतलब फिज़िकली स्ट्रॉन्ग होगा, अच्छे से खेलेगा वो। तो बस दीदी के साथ खेलती रहती है, कहीं अपने Teether के साथ खेलती रहती है और बस इसी बीच में मैं उसका मील प्रिपेयर करती हूँ। अभी सिद्धि सिक्स मंथ की हुई है, दस पंद्रह दिन पहले ही हुई है, तो हम अभी उसको दो टाइम ही खाना दे रहे हैं, फूड दे रहे हैं सेमी सॉलिड्स में, वो भी फ्रूट प्यूरीज़ और वेज प्यूरीज़ ही भी अभी स्टार्ट की है हमने, तो और दाल वगैरह स्टार्ट की है। और सिक्स मंथ में यही देना चाहिए। अगर आपको उसका डिटेल वीडियो देखना हो तो चैनल पे है, पाँच से छः महीने तक के बच्चे का फूड क्या होना चाहिए, तो आप जा कर के देख सकते हैं। तो मैं उसको अभी एप्पल प्यूरी दे रही हूँ। तो पहला फूड हम उसको साढ़े ग्यारह बारह बजे तक की देते हैं और दूसरा शाम को छः साढ़े छः तक की देते हैं। तो बस ये एप्पल प्यूरी रेडी है और उसको हमने पहले भी दे रखा है तो वो बढ़िया खाती है। और यहाँ पर वो एक्चुअली इसी नन्नू के कंपॉक्स बॉक्स के साथ खेल रही थी। उसको ये कंपॉक्स बॉक्स I don't know बहुत ज़्यादा पसंद है और देखिए कोशिश कर रही है उठने की और उसको पकड़ने की।
तो बस उसको जल्दी से अब एप्पल प्यूरी खिलाएंगे। और बाकी मेरा दूसरा चैनल है Sonal's Vlogs, तो वहाँ पर मैं डेली वीडियो शेयर करती हूँ अपनी डेली रूटीन की, बच्चों की, क्या खा रहे हैं, क्या बना रही हूँ। तो आप चाहें तो उसको भी सब्सक्राइब कर सकते हैं, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगी। साथ ही सिद्धि और मेरी बेटी का जो भी प्रोडक्ट्स मैं यूज़ करती हूँ, कोशिश करूँगी उसका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूँ। बस इसके बाद सिद्धि सो जाती है। प्यूरी वगैरह खाने के बाद मैंने थोड़ा सा अपना फीड कराया था, फिर वो अपने आप सो गई थी। और उसके ये कॉट जो है इसको मैं निकाल देती हूँ कि ज़रा भी अगर उसका आहट हुई, हला हुआ तो कभी वो उठ नहीं जाए। और नीचे मैंने ड्राई शीट लगा दी है और उसको उठा दिया है। इस टाइम पे हम आ, उसको मतलब डायपर में नहीं रखते हैं, डायपर में हम शाम को रखते हैं चार घंटे के लिए केवल। अब सिद्धि उठ चुकी है, करीब आधे घंटे की ही नैप लेती है, इस टाइम पे वो ज़्यादा नैप नहीं लेती है। और उसको हम यहाँ पर विटामिन डी का सिरप दे रहे हैं। ये बच्चों की बोन्स के लिए बहुत अच्छा होता है। बच्चे के बर्थ से एक साल तक की, मतलब एक साल तक की बच्चों को ये दिया जाता है, पीडियाट्रिशियन खुद ही प्रिस्क्राइब करते हैं। बस उसके बाद वो अपना एंजॉय करती है, खेलती है सबके साथ। अब बच्चे क्या है इस टाइम पे चीज़ों को पकड़ना सीख जाते हैं अच्छे से हर चीज़ को, और आप उनसे बात करोगे तो वो बात करेंगे, अपना इंटरेस्ट दिखाएंगे, बैठने की भी कोशिश करेंगे, बिना सपोर्ट के भी वो बैठने लग जाते हैं। जैसे देखिए अभी ये बिना सपोर्ट के बैठी हुई है। और चीज़ों को बहुत अच्छे से मैंने बताया पकड़ने लग जाते हैं, कलर्स को पहचानने लग जाते हैं और कुछ वॉवल्स और कॉन्सोनेंट्स जो हैं वो बोलने लग जाते हैं। तो ये बेसिक डेवलपमेंट है जो कि बच्चा अचीव कर लेता है। सो, इसके बाद का सिद्धि का यही होता है, कभी वो पिक्चर्स के साथ खेलती है, मतलब पिक्चर्स देखती है, पिक्चर बुक है हमारे पास मेरी बड़ी बेटी के काफ़ी, तो उनको देख देख के बड़ा खुश होती है। कई बार वो खुद से पकड़ने की कोशिश करती है उसको, और दीदी के साथ खेलती है अपने, और दादी के साथ खेलती है। दोपहर का टाइम उसका ऐसे ही स्पेंड होता है। अब सिद्धि को ना जागे हुए काफ़ी टाइम हो गया है, तो उसके लिए मैं उसको दूध बना करके दे रही हूँ। करीब मतलब वो ढाई घंटे में फीड लेती है, तो उसको मैं केवल दो स्कूप का ही वो बॉटल पिएगी। तो ये फॉर्मूला भी मैं साथ में देते जा रही हूँ उसको, और साथ में मैं अपना फीड भी दे रही हूँ। कई लोग पूछते हैं कि टोटली वो फॉर्मूला पे है क्या, तो ऐसा नहीं है। बस इसके बाद वो टोटल मतलब खेलती रहती है, कभी क्रिप पे, कभी दीदी के साथ, जैसा मैंने आपको बताया ज़्यादातर बच्चों का टाइम ऐसे ही स्पेंड होता है। अब करीब साढ़े छः बजे हम उसको बाहर लेके जाएंगे, लेकिन उसके पहले हम उसको आ, मतलब उसका फूड दे देते हैं। तो बस अभी मैं उसके लिए सूजी की पॉलिश तैयार कर रही हूँ, सूजी और कद्दू की। तो थोड़ा सा घी में सूजी को मैंने सेक लिया है। कोशिश करिएगा स्टील का पैन हो उसमें ही आप बच्चे का खाना बनाएं। तो बस इसमें मैंने सूजी को कच्चा कभी भी मत खिलाइएगा, थोड़ा सा भूनने के बाद ही इसको खिलाइएगा। और कद्दूकस करके मैंने उसमें कद्दू डाल दिया था और उसको उबाल करके अब सिद्धि को खिलाएंगे। तो वो अपने फूड को एंजॉय कर रही है। सूजी मैंने उसको सेपरेटली स्टार्ट किया था, फिर मैंने कद्दू भी की प्यूरी उसको अलग से दी थी। जब वो दोनों पचा पाई है फिर उसको दोनों को मिक्स करके मैंने दिया है।
बस खाना वाना खिलाने के बाद अब उसको थोड़ा सा वॉक करने का टाइम है, मतलब उसको लेकर जाएंगे हम बाहर। सो ऑलमोस्ट सेम सा ही रूटीन होता है मेरी सिक्स मंथ की बेटी का, और मतलब यही होता है, उसको घुमाने लेकर जाएंगे, दो टाइम वो खाना खाती है, बाकी टाइम वो खेलती है दीदी के साथ, और उसका नहाना होता है, मालिश होती है, सब कुछ वही सेम होता है। एंड क्या एक्स्ट्रा आप करते हैं आप मुझे ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। और बस घूम फिर के आते, घुमा दो उसको तो बड़ा खुश हो जाती है, मतलब कि उसको अच्छा भी लगता है। और बाहर घुमाना भी ज़रूरी है, तरह तरह की आवाज़ें सुनने को मिलती हैं तो बच्चा उन सब चीज़ों से कंफर्टेबल होता है। और थोड़ा सा हवा लगना भी बच्चे को ज़रूरी है, सिंस गर्मी भी इतनी पड़ रही है। हालांकि इस टाइम पे गर्माहट रहती है, बट ठीक है, वो बच्चा एंजॉय करता है। और इसके बाद सिद्धि को लाकर हम उसका पूरा हैंड वॉश कराते हैं, फेस वॉश कराते हैं, उसके लेग वॉश कराते हैं, और वो बहुत मज़ा आता है उसको हैंड वॉश वगैरह कराने में भी। बस इसके बाद मैं वॉश क्लोथ से उसको पोंछ देती हूँ। तो अभी हमने दो टाइम ही उसकी मील स्टार्ट किया, मैंने आपको बताया। थोड़ा दिन और हो जाए उसके बाद मैं थ्री टाइम स्टार्ट कर दूँगी। तो थ्री टाइम एज इनकी सुबह दूँगी मैं दस ग्यारह बजे के बीच में, फिर दोपहर में दो तीन बजे के बीच में, और फिर शाम में छः साढ़े छः तक के बीच में। रात ज़्यादा रात नहीं करूँगी अभी देने में, because अभी बच्चे को थोड़ा सा टाइम भी चाहिए। और बस इसके बाद मैंने उसका डायपर चेंज कर दिया है। डायपर मैं दिन भर नहीं रखती हूँ, मैं केवल दिन में वो चार घंटे के लिए वेयर करती है, वो भी घूमने जाने के थोड़ा देर पहले पहना देते हैं, तो चार घंटे होने के बाद उसको चेंज कर देते हैं। फिर रात को सोते समय वो रहती है डायपर में। बस इस तरीके से वो मेरे साथ टाइम स्पेंड करती है और अपना वो खेलती वेलती रहती है। फिर इसके बाद थोड़ा देर बाद मैं अपना उसको फीड देती हूँ, और हर दिन का यही रूटीन है, वो eight thirty to eight forty five के बीच में वो सो जाती है और फिर रात में दो बार करीब फीड लेती है। और बस इसके बाद वो सुबह साढ़े छः बजे सात बजे उठती है। और स्लीपिंग रूटीन भी उसका पूरा पैटर्न चेंज हो चुका है। इसने इनिशियली वन मंथ मुझे बहुत परेशान किया था, रात में जागना पड़ता था, लेकिन सेकेंड मंथ से वो रात को प्रॉपर वो सोने लग गई है। तो ये था आज का रूटीन। उम्मीद करती हूँ वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर ये वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। Thank you.